Hello everyone, this is Siddharth Patel. Welcome to Magnet Brains. Magnet Brains एक कंप्लीट फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। Magnet Brains पर आपको सभी चैप्टर के वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। Magnet Brains पर ऐसा नहीं होता है कि दो चैप्टर हम आपको फ्री में देने के बाद बाकी के चैप्टर्स के लिए हम आपसे कोई फ़ी चार्ज करते हैं या आपसे कोई सब्सक्रिप्शन की मांग करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। Chapter 1 से लेके जो आपकी बुक का लास्ट चैप्टर है वो सारे चैप्टर के वीडियोस आपको बिल्कुल free of cost Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पर मिलेंगे। इस वीडियो में बेसिकली हम लोग बात करेंगे right to freedom of religion. अगर आप लोगों को ध्यान हो तो हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो से, प्रीवियस कुछ वीडियो से हम लोग फंडामेंटल राइट्स पढ़ रहे थे और हम लोग आपकी जो बुक है इंडियन constitution एट वर्क, उसका जो चैप्टर नंबर 1 है constitution, वो पढ़ रहे हैं। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जो आपको वीडियोस मिलेंगे वो सारे वीडियोस आपके लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग मिलेंगे। लेटेस्ट सिलेबस जो सीबीएसई ने अपडेट किया है उसके अकॉर्डिंग मिलेंगे। आपको भी पता है कि जो आपकी बुक है उसमें लाइक chapter 1, chapter 2 और एक और चैप्टर, ये तीन चैप्टर मिला के उन्होंने एक बड़ा चैप्टर बना दिया है। कुछ कुछ टॉपिक ऐड हो गए हैं, कुछ कुछ टॉपिक डिलीट हो गए हैं। तो विद द एडिशनल टॉपिक जो सारे चैप्टर्स में जो मर्जर हुए हैं उस हिसाब से आपको वीडियोज मिलेंगे Magnet Brains पर। क्लियर है? सो स्टार्ट करते हैं right to freedom of religion. अब आपको भी पता है कि इंडिया में फ्रीडम ऑफ रिलीजन तो है, क्योंकि आप लोग देखते हो इंडिया में बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, अलग-अलग धर्म के लोग रहते हैं और सभी धर्म के लोग अपने रिलीजन को बहुत अच्छे से फॉलो करते हैं। तो हम लोग देखते हैं कि फ्रीडम ऑफ रिलीजन इंडिया में बहुत अच्छे से एक्सरसाइज होता है, because India is known for its diversity और हम इस डाइवर्सिटी को बहुत अच्छे से अकोमोडेट करके बहुत अच्छे से एक साथ में लेके आगे बढ़ रहे हैं। ठीक, everyone enjoys right to freedom of religion of his or her choice, right to equality, right to freedom and right to freedom of religion. अगर हम देखें तो हर इंसान अपने हिसाब से जिस, जिसको जो रिलीजन फॉलो करना है वो रिलीजन वो इंडिया में फॉलो कर सकता है। इंडिया में आपको ऐसा कोई ऐसा नहीं है कि आप एक पर्टिकुलर रिलीजन के हैं तो ही आप इंडिया में रहेंगे। आप किसी भी रिलीजन के हो, आप बिल्कुल उसे फॉलो करो, अपने हिसाब से प्रेयर करो, कोई मना नहीं है। अगर हम लोग राइट टू इक्वालिटी की बात करें तो ये फ्रीडम ऑफ रिलीजन कहीं ना कहीं राइट टू इक्वालिटी से भी मेल खाता है। राइट टू इक्वालिटी से कैसे इसका तालमेल बैठता है मैं बताता हूँ। राइट टू इक्वालिटी में हमने क्या पढ़ा था कि सभी लोग कानून की नज़र में इक्वल हैं, सभी लोग सरकार की नज़र में इक्वल हैं, सभी लोग जुडिशरी की नज़र में इक्वल है। इनफैक्ट constitution की नज़र में सारे लोग इक्वल हैं। तो सारे लोग इक्वल हैं, चाहे वो किसी भी धर्म के हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, सारे लोग एक जैसे हैं। वी ऑल आर इक्वल. तो right to freedom of religion में ही कहीं ना कहीं राइट टू इक्वालिटी छुपी हुई है कि हम सारे लोग इक्वल हैं।
Right to freedom, right to freedom यानी सभी इंसान को आज़ादी है। कैसी आज़ादी है? अगर हम राइट टू फ्रीडम वाली बात करें तो प्रीवियस वीडियो में हमने राइट टू फ्रीडम पढ़ा था, तो उसमें मैंने बताया था कि हम सबको आज़ादी है। कैसी आज़ादी है? अपने धर्म को फॉलो करने की। आपको आज़ादी है मंदिर जाने की, आपको आज़ादी है मस्जिद जाने की, आपको आज़ादी है गुरुद्वारा जाने की, आपको आज़ादी है चर्च जाने की। ठीक है, आपको आज़ादी, आपको जैसे प्रेयर करना वैसे प्रेयर कीजिए, आपके ऊपर कोई रोक टोक नहीं है। तो ये आपको आज़ादी है, आपको आज़ादी है, आप अपने त्योहारों को मनाइए जैसे आपको मनाना है। तो देखें तो right to freedom of religion के अंदर दो फ्रीडम है, that is right to equality और राइट टू फ्रीडम। दो राइट्स हैं, राइट टू इक्वालिटी और राइट टू फ्रीडम, इस, इस फंडामेंटल राइट के अंदर इनहेरिट है कहीं ना कहीं पे। ये वाला कॉन्सेप्ट आपको क्लियर समझ में आ गया। तो इन दोनों राइट से ही हमने एक नया राइट निकाल दिया, right to freedom of religion. अब फ्रीडम ऑफ रिलीजन की नीड क्या है? ठीक है, सवाल यहाँ पे आता है कि हमें फ्रीडम ऑफ रिलीजन की नीड क्या है। तो सिर्फ इंडिया की बात नहीं करें, अगर हम थ्रू आउट द वर्ल्ड की बात करें तो हमने देखा कि बहुत सारे राजा रजवाड़े, ठीक है, बहुत सारे किंग किंगडम्स, बहुत जगह हमने ये देखा है थ्रू आउट द वर्ल्ड की वहाँ पे जिसका रोल होता है, मतलब जिस रिलीजन के राजा का रोल होता है, वहाँ की प्रजा को वो या तो फोर्सफुल कन्वर्जन करवा लेते हैं, या फिर क्या होता है, या फिर वहाँ पे वो अपने रिलीजन को फॉलो नहीं कर सकते थे। तो थ्रू आउट द वर्ल्ड अगर हम लोग देखें तो ये रिलीजन के ऊपर से जब से ये किंग किंगडम वाली ये जो कहानी चल रही है, तब से हमने देखा था कि लोगों के पास में अपने धर्म को मानने के लिए, लोगों के पास में अपने रिलीजन को फॉलो करने की वो आज़ादी नहीं थी। ठीक है, तो historically the freedom of religion was not there. Religion persecution and force conversion ये हमें देखने को मिल रहा था। हमें रिलीजियस पर्सिक्यूशन यानी अगर मान लो जो किंग है, किंग एक particular religion X Y Z से है और उसकी प्रजा में कोई दूसरे रिलीजन से है लाइक ए बी सी, तो किंग बोलेगा या तो भैया तुम एक्स वाई जेड रिलीजन में कन्वर्ट हो जाओ, नहीं तो इनको प्रताड़ित किया जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से हमने बहुत सारे इंस्टेंसेस देखे हैं पास्ट में। ठीक, this freedom is considered as an hallmark of democracy. ये हमारी डेमोक्रेसी के लिए बहुत ज्यादा एक हॉलमार्क है। अब सेक्युलरिज्म क्या है उस पर मैं थोड़ी देर में आऊंगा। ठीक है, ये फ्रीडम हमारी डेमोक्रेसी के लिए बहुत ज्यादा हॉलमार्क है। Freedom of faith and worship, equality of all religion. आप सोचो कि इंडिया में डेमोक्रेसी सस्टेन रहे और फ्रीडम ऑफ रिलीजन नहीं रहे तो डेमोक्रेसी कैसी? डेमोक्रेसी में तो ये होना चाहिए कि सभी लोग इक्वल हो, सभी लोगों के पास में आज़ादी हो, साथ ही साथ किसी का भी जो मेजॉरिटी है वो माइनॉरिटी को क्या करे, जो मेजॉरिटी है वो माइनॉरिटी को प्रताड़ित ना करे। तो इसलिए हम लोग देखते हैं कि ये जो फ्रीडम है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन, ये एक डेमोक्रेसी का हॉलमार्क है कि डेमोक्रेसी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फ्रीडम है। अगर ये फ्रीडम नहीं रही, अगर ये राइट नहीं रही, तो कहीं ना कहीं हमारी डेमोक्रेसी का जो हम बोले ना success of the Indian democracy, वो कहीं हमें देखने को नहीं मिलेगा।
ठीक है। फिर हमारे यहाँ freedom of faith and worship, equality of all religion. आपको पूरी आज़ादी है, आपको जिस भगवान में जिसमें जैसा विश्वास, जिसमें जैसी आस्था रखनी हो आप वैसे रखिए। आपको जैसे पूजा करना, आपको मंदिर जाना, आपको मस्जिद जाना, आपको घर में करना, आपको चर्च में जाना, आपको गुरुद्वारे में जाना है, आपको कोई रोक टोक नहीं है, आपकी फ्रीडम है। आपको आपके भगवान से कैसे हाथ जोड़ना है, कैसे आपको आपके भगवान से कनेक्शन बैठाना है, ये इंडिया में आपको पूरी आज़ादी है। इंडिया में जितने भी रिलीजन है वो सारे रिलीजन इक्वल है, इक्वालिटी ऑफ ऑल रिलीजन। कोई भी रिलीजन सुपीरियर या इंफीरियर नहीं है। इंडिया में आप जितने भी रिलीजन देख रहे हैं वो सारे रिलीजन इंडिया में इक्वल हैं। क्लियर? ये चीज़ भी आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। नाउ अब freedom of faith and worship को हम थोड़ा सा और अच्छे से, थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। Everyone is free to choose and practice any religion. कोई भी इंसान उसे जो भी रिलीजन चूज करना है, प्रैक्टिस करना है, वो उस हिसाब से करे। मुझे जो रिलीजन अच्छा लग रहा है, ठीक है, अगर मान लो मुझे, अ, हिंदुइज्म में विश्वास है तो ठीक है, मैं उसको फॉलो करूंगा। मुझे सिखिज्म में विश्वास है तो ठीक है, मैं उसको फॉलो करूंगा। ठीक है, मुझे क्रिश्चियनिटी में विश्वास है तो मैं ठीक है, मैं उसको फॉलो करूंगा। तो जिसमें मुझे विश्वास है, जो रिलीजन मुझे अच्छा लग रहा है, मैं उसको फॉलो कर सकता हूं और आप कोई नहीं होते हो मुझे बताने वाले। देन फ्रीडम ऑफ कंसाइंस, हमें हमारे मन में कौन से भगवान को हाथ जोड़ना क्या है, वो सारी चीज़ें। Profess freedom of conscience, profess, follow and propagate any religion. आपको अपने रिलीजन को कैसे मानना है, कैसे हाथ जोड़ना है, आप अपने रिलीजन को इंडिया में प्रोपोगेट भी कर सकते हो, मतलब दूसरे लोगों को बता सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, मैं बाहर निकला, मैंने मेरे फ्रेंड को बताया कि देख मेरे धर्म में पता है एक चीज़ बहुत अच्छी है, कुछ ऐसा करते हैं, मतलब ये वाली जो चीज़ें हैं ये मेरे धर्म में बहुत अच्छी है, तो मैं मेरे धर्म के बारे में लोगों को बता सकता हूँ। इसमें इंडिया में कोई पाबंदी नहीं है। अगर कोई अपने धर्म के बारे में किसी दूसरे इंसानों को बताता है तो उसमें इंडिया में कोई भी पाबंदी नहीं है, सब्जेक्ट टू सर्टेन लिमिटेशन। लेकिन यहाँ अब थोड़ी सी पाबंदियाँ है, मतलब थोड़ी सी पाबंदियाँ, मतलब ऐसे आप किसी को कुछ भी बता रहे हो तो उसमें कोई पाबंदियां नहीं है। लेकिन ओवरऑल मैंने आपको क्या कहा था कि ओवरऑल कोई भी फंडामेंटल राइट है तो कोई भी फंडामेंटल राइट एब्सोल्यूट नहीं है। कहीं ना कहीं फंडामेंटल राइट्स में हमें लिमिटेशंस देखने को मिलती है, कहीं ना कहीं फंडामेंटल राइट्स में कुछ ना कुछ छोटी-छोटी सी रोक है, ठीक है, चाहे वो कोई भी फंडामेंटल राइट हो। Now in order to protect public moral, uh, public order, morality and health, government can interfere in religious matter of rooting out certain social evils. अब यहाँ पे ये है कि हमने देखा कि यहाँ पे गवर्नमेंट का कोई रिलीजन नहीं है इंडिया में। इंडिया में क्या है, इंडिया में प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं, इंडिया में प्रेसिडेंट जो होते हैं, इंडिया में सुप्रीम कोर्ट के जजेस होते हैं, ऐसा नहीं होता कि ये एक पर्टिकुलर रिलीजन से होंगे तो ही ये प्रधानमंत्री बनेंगे या तो ही ये प्रेसिडेंट बनेंगे या तो ही ये सुप्रीम कोर्ट के जज बनेंगे। हमने ये देखा है कि इंडिया में जो हमारे प्रेसिडेंट रहे हैं वो अलग-अलग रिलीजन से रहे, हमारे यहाँ जजेस भी हमने देखे हैं तो अलग-अलग रिलीजन से जजेस रहे। तो यहाँ पे ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है, रिलीजियस, रिलीजन को लेके कोई भी रोक टोक नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे लेकिन कुछ लिमिटेशन है और गवर्नमेंट है ना किसी भी रिलीजियस अफेयर में मतलब गवर्नमेंट को कुछ लेना देना नहीं है, गवर्नमेंट का कोई रिलीजन नहीं है, हमारे स्टेट का कोई रिलीजन नहीं है, हमारे constitution का कोई रिलीजन नहीं है। लेकिन कई बार गवर्नमेंट को इन रिलीजन्स में इंटरफेयर करना पड़ता है, रिलीजियस अफेयर्स में इंटरफेयर करना पड़ता है। जैसे फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ने पहले जब देश आज़ाद हुआ तो उन्होंने हिंदू रिलीजन में कहीं ना कहीं इंटरफेयर किया, उन्होंने ये जो सती प्रथा थी, ठीक है, इन सारी चीज़ों को बंद किया, ठीक है। तो गवर्नमेंट कहीं ना कहीं क्या होता है, कई बार जो रिलीजियस एक्टिविटी होती है वहाँ पे गवर्नमेंट इंटरफेयर करती है ताकि भी, ताकि जो जो सोशल इविल्स हैं वो सोशल इविल्स अब नहीं हो, मतलब जो कोई प्रैक्टिस वहाँ पे हो रही है वो प्रैक्टिस अब नहीं हो। जैसे रिसेंटली हमने देखा था कि गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने ट्रिपल तलाक को, ट्रिपल तलाक पे बैन लगाया कि ट्रिपल तलाक जैसी अब ट्रिपल तलाक नहीं होगा अब इंडिया में। तो यहाँ पे क्या हुआ कि गवर्नमेंट ने एक रिलीजन में इंटरफेयर किया और गवर्नमेंट ने सोचा कि ये एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए। तो वैसे ही गवर्नमेंट हिंदुइज्म में भी गवर्नमेंट ने इंटरफेयर किया, गवर्नमेंट ने इस्लाम में भी इंटरफेयर किया। तो government time to time interfere करती है इन रिलीजियस अफेयर्स में, ताकि इन रिलीजियस अफेयर्स में, ताकि यहाँ पे अगर कोई चीज़ सही नहीं है तो उस चीज़ को बाहर निकाल दिया जाए। समझ में आ गया? ये चीज़ आपको यहाँ पे क्लियर हो गई है। Now equality of all religion. It means that government will not favor any particular religion. India does not have any official religion. Government किसी भी रिलीजन को पर्टिकुलरली फेवर नहीं करेगी। इंडिया का कोई ऑफिशियल रिलीजन नहीं है, इंडिया का कोई भी ऑफिशियल रिलीजन नहीं है। इंडिया डाइवर्सिटी को मानता है, इंडिया में सभी रिलीजन एक्सेप्टेबल हैं, ठीक है। Government will not discriminate on the basis of religion. Government किसी को भी रिलीजन के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगी। हमने राइट टू इक्वालिटी में भी पढ़ा था कि गवर्नमेंट कास्ट, रिलीजन, सेक्स, ठीक है, प्लेस ऑफ बर्थ, इन सब के बेसिस पे क्या है, इन सब के बेसिस पे इन, इन सब के बेसिस पे आपको क्या करेगी, इन सब के बेसिस पे आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगी, ठीक है। So government will not discriminate on the basis of religion, इसको आप लिंक कर सकते हैं राइट टू इक्वालिटी। लिंक करना सीख जाओ तो ही आप ह्यूमैनिटीज में आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे। ह्यूमैनिटीज में आपको सारी चीजें लिंक करनी है, राइट टू इक्वालिटी में आपको इसको, राइट टू इक्वालिटी में आपको इसको जोड़ना है, ठीक है। ये चीज आपको यहाँ पे क्लियर हो गई है। द नेक्स्ट क्या है, the institution run by the state will not preach religion और गिव रिलीजियस एजुकेशन और नॉट, और not they will favour any person, any person of any religion, ठीक है। और साथ ही साथ जो भी स्टेट के इंस्टीट्यूशन है, जितने भी आप लोग बॉडीज देख रहे हैं, जितने भी आप लोग सरकारी स्कूल, सरकारी कॉलेजेस, ये सारी चीजें देख रहे हैं, वो कोई भी तरीके का रिलीजियस आपको फेवर नहीं करेंगे, ठीक है। वहां ऐसा नहीं होगा कि आपको इस धर्म की आके प्रेयर करना है। In government schools, in government college और जितने भी गवर्नमेंट की बॉडीज है, जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं, वहां पे ऐसा नहीं कि किसी पर्टिकुलर रिलीजन को, पर्टिकुलर रिलीजन को फॉलो किया जा रहा है। वहां पे सभी रिलीजन इक्वल है और ना ही वहां पे कोई डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। इसे ही हम कहेंगे सेक्युलरिज्म। सेक्युलरिज्म में क्या है कि इंडिया का कोई अपना ऑफिशियल रिलीजन नहीं है, गवर्नमेंट किसी को भी रिलीजियस के, गवर्नमेंट किसी को भी रिलीजन के नाम पे डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगी और इंडिया का कोई भी रिलीजन नहीं है। ठीक है, the limitation on right to freedom of religion always produce tension between followers of various religions and government. ठीक है, अब कुछ कुछ यहाँ पे ना हम लोग देखते हैं कि जो गवर्नमेंट बार बार जो इंटरफेयर करती है गवर्नमेंट में, जैसे हमने देखा कि अगर गवर्नमेंट हिंदुइज्म में इंटरफेयर किया और गवर्नमेंट ने सती को बैन किया तो वहाँ पे क्या था, तो वहाँ पे जो हिंदुइज्म के जो लोग कुछ लोग थे वो वो प्रोटेस्ट करने लग गए। ठीक है, वैसे ही गवर्नमेंट ने अगर ट्रिपल तलाक को बैन किया तो वहाँ पे कुछ थोड़ा सा प्रोटेस्ट होगा। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि कम्युनिटी और गवर्नमेंट के बीच में हमेशा कहीं ना कहीं टसल होता है जब भी गवर्नमेंट किसी भी रिलीजियस मैटर में इंटरफेयर करने की कोशिश करती है तब। अच्छा, एक ये फोटो है, ये आपको वैसे तो पता होगा लेकिन जिसे नहीं पता हो तो बहुत ही खूबसूरत है। अगर हिंदुइज्म, जैनिज्म, बुद्धिज्म, सिखिज्म, इस्लाम, क्रिश्चियनिटी, ये सारी चीज़ें देखें और अगर इन सारे रिलीजन को लिखें तो ये सारे रिलीजन कहीं ना कहीं इंडियन बना रहे हैं और ये हमारी इंडिया की खूबसूरती को दर्शाता है। India is known for its diversity, India is known for its diversity. Clear है, ये चीज आपको यहां पे समझ में आ गई है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, issue of freedom of religious religion and religious conversion. ठीक है, अब यहाँ पे हम फ्रीडम ऑफ रिलीजन और जो रिलीजियस कन्वर्जन होता है, ठीक है, धर्म परिवर्तन जो होता है, उसका हम थोड़ा सा यहाँ पे इस इशू को हम यहाँ पे समझते हैं। Freedom of religion guaranteed to propagate one's religion. However, some people resent conversion on the ground that these are based on intimidation or inducement. Forceful conversion are not allowed. It only gives us right to spread information about our religion and attracts other to it. ठीक है, हमारे यहाँ मैंने क्या बोला था, अभी मैंने आपको बताया था कि इंडिया में राइट टू प्रोपोगेट की भी, राइट टू प्रोपोगेट भी एक अधिकार है। मतलब कि मैं अपने रिलीजन के बारे में दूसरों को बता सकता हूँ कि मेरे रिलीजन में ये अच्छी चीज़ है, मेरे रिलीजन में ये ऐसा है। तो लेकिन इससे क्या हो रहा है, कुछ लोग ऐसा करते हैं, कुछ लोग बार बार ऐसा बताते हैं हमारे रिलीजन में ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, और इससे वो इंसान सामने वाले इंसान को कहीं ना कहीं फोर्सफुल कन्वर्जन के लिए कि देखो तुम्हारे रिलीजन में तो ये ये चीज़ें ही अच्छी नहीं है और मेरे रिलीजन में तो ये ये चीज़ें बहुत अच्छी है, तो कहीं ना कहीं हम यहाँ पे कन्वर्जन हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे ये बताया गया है constitution और सुप्रीम कोर्ट ने समय समय पे इसको बहुत ज़्यादा क्लियर किया, मतलब constitution में भी क्लियर है और सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको बार बार क्लियर किया है कि आप अपने रिलीजन के बारे में बताओ कि मेरे रिलीजन में ये अच्छी बात है, उससे कोई, उससे हमें कोई समस्या नहीं है, आप बिल्कुल बता सकते हो। इंडिया में सभी लोग अपने रिलीजन के बारे में एक दूसरे को बता सकते हैं, लेकिन आप फोर्सफुल कन्वर्जन नहीं करवा सकते हैं। आपको किसी को अपने रिलीजन के बारे में बताना है, उनको अट्रैक्ट करना अपने रिलीजन के टुवर्ड्स, ठीक है, बोल दो, कर दो, लेकिन आप उनके साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते कि तुम हमारे रिलीजन में कन्वर्ट हो, या आप उनको उत्साह नहीं सकते कि तुम्हारा रिलीजन बहुत बुरा है, तुम हमारे रिलीजन में आ जाओ।
आप अपने रिलीजन के बारे में बिल्कुल प्रपोगेट करो, but conversion, forceful conversion allowed नहीं है। कोई इंसान अपनी इच्छा से करता है तो वो बात अलग है, लेकिन फोर्सफुल कन्वर्जन बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। तो एक ये रिलीजन और रिलीजियस कन्वर्जन की अगर आप आज भी देखें तो ये डिबेट इतनी बड़ी है कि मैं एक घंटे तक बोलता जाऊंगा और आप सुनते जाएंगे। फिलहाल हमें इसे इतना ही करना है जितना कि आपकी बुक में है। तो रिलीजियस कन्वर्जन इंडिया में अलाउड नहीं है। रिलीजियस कन्वर्जन अगर फोर्सफुल हुआ तो उसकी सजा है, लेकिन आप अपने रिलीजन को प्रपोगेट कर सकते हैं, इस चीज को आपको ध्यान रखना है। I hope आपको सारी चीजें क्लियर हो गई हो गई right to freedom of religion में, और कैसे इसको हमने लिंक कर लिया राइट टू इक्वालिटी और राइट टू फ्रीडम से। क्लियर है? I hope सभी चीजें आपको सेंस कर रही होगी, सभी चीजें आपको समझ में आ रही होगी। सो Magnet Brains के वीडियो आप लोग यूट्यूब से एक्सेस कर सकते हैं, बट बहुत बार यह होता है कि आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पाते हैं। तो इसका सोल्यूशन भी Magnet Brains लेके आया है, वो है Magnet Brains की वेबसाइट। Magnet Brains की वेबसाइट पे पहुंचने के लिए सिंपली आप लोग गूगल पे जाइए, गूगल पे आप magnet brains dot com लिख के सर्च पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप magnet brains dot com लिख के सर्च पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नजर आएगा। नीचे दिया गया होगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, यहाँ CBSE K twelve English, CBSE six to twelve Hindi, NTSE olympiad, सभी तरीके के वीडियोस आपको मिल जाएंगे। फिलहाल मुझे सीबीएसई के ट्वेल्व इंग्लिश पढ़ना है तो मैं यहाँ पे गया, यहाँ पे सभी क्लासेस मेंशन है, ट्वेल्थ, इलेवन, टेंथ, हमें जिस चीज़ की पढ़ाई करनी हो उस क्लास पर चले जाना। फिलहाल हम क्लास ट्वेल्थ Political Science पढ़ रहे तो मैं क्लास इलेवन पे, क्लास 11 Political Science पढ़ रहे हैं, सॉरी, तो मैं कहाँ गया, मैं क्लास इलेवन पे गया। क्लास इलेवन पे मैंने जैसे ही टच किया तो क्लास इलेवन के सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोस आपको यहाँ पे दिखेंगे। थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाना, क्लास इलेवन का Political Science आपको यहाँ पे दिखेगा। मैं, मुझे ये वाली बुक पढ़नी है इंडियन Constitution एट वर्क, तो मैंने यहाँ पे वॉच नाउ पे क्लिक किया और वॉच नाउ पे क्लिक करते ही यहाँ पे उस सब उस बुक के सभी वीडियोस आपको मिलेंगे, chapter wise and chapter wise में भी टॉपिक वाइज आपको यहाँ पे वीडियोस अरेंज मिलेंगे। So it is up to you, अगर आप यूट्यूब से कंफर्टेबल है तो यूट्यूब से पढ़िए, लेकिन अगर आपको यूट्यूब पे वीडियो ढूंढने में बहुत ज़्यादा समस्या जा रही है तो वेबसाइट के माध्यम से आपको सभी वीडियोस बहुत अच्छे से मिल जाएंगे। वेबसाइट से भी नहीं पढ़ना है तो जाओ प्ले स्टोर से आप लोग Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर सकते हो, ऐप के माध्यम से भी आप इन वीडियोज़ को एक्सेस कर सकते हैं। Magnet Brains एक कंप्लीट फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे क्लास केजी से लेके क्लास ट्वेल्व तक पढ़ाया जाता है। साथ ही साथ सभी कॉम्पिटिशन सभी कंपटीशन लेवल की भी पढ़ाई Magnet Brains पर करवाई जाती है। सो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को शेयर कीजिए, Magnet Brains के बारे में बताइए, अपने स्कूल, कॉलेज, इंस्टीट्यूशन, भाई बहनों को बताइए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।